Hello everyone, welcome to Khushikidiniya. Khushikidiniya में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आकर्षण के नियम, अपने आप को फील कराइए कि आप आज और कल अच्छा महसूस करने वाले हैं और आप अच्छा महसूस करके देखें। आप अपने आप को याद दिलाइए कि आपको बस अच्छा फील करना है, महसूस करना है। क्या कोई इतना अच्छा सा आसान सा नियम आपके जीवन को पूरी तरीके से बदल सकता है? तो जी हाँ, ऐसा हो सकता है और ये सिर्फ आप पे निर्भर करता है कि आप आज और अभी से तय करना है आपको कि आप अच्छा फील करने वाले हैं, बस इतना ही करना है। और देखिए कि अपनी आंखों के सामने में अपने जीवन में आने वाले बदलाव को। तो ये ये बुक बनाने से पहले इसको फिल्म में चलचित्र किया गया था इंग्लिश लैंग्वेज में, और ये मूवी बनने के बाद लोगों के साथ लोगों ने जो प्रतिक्रिया दी, इसके ऑथर के पास में लेटरों की बाढ़ आ गई, चिट्ठियों की बाढ़ आ गई। वहाँ पे बहुत सारे लोगों ने लंबे समय से हो रहे दर्द, डिप्रेशन और बीमारियों से छुटकारा मिलने वाली लेटर लिखे, और किसी भारी दुर्घटना के बाद में वो पहली बार चल पाने में भी कैसे वो सक्षम हुए उसका भी लेटर उनके पास में आया। यहाँ तक कि बिल्कुल मृत्यु के कगार पर पहुँचे हुए लोग भी ठीक हो गए। ऐसे कई प्रश्न भी सामने आए जहाँ पे लोगों ने बताया उनको कि रहस्य का प्रयोग करने से किस तरीके से बहुत ही बड़ी रकम या फिर डाक के द्वारा द्वारा चेक प्राप्त किए गए और लोगों ने अपने आदर्श मकान, जीवन साथी, नौकरी, प्रमोशन और कार जैसी प्राप्ति भी की। रहस्य को लागू करने के चंद दिनों के अंदर ही कई कंपनियों का कायाकल्प हो गया। पति पत्नी के तनावपूर्ण संबंध मधुर हो होने की कहानियाँ भी लेखिका को मिली कि किस तरीके से उन दंपतियों के बच्चे दोनों को बच्चे का दोबारा बच्चे का माहौल मिल सका, यानी बच्चे की खुशी मिल सकी। और सृष्टि के नियम हम सब के लिए बराबर है। आप चाहे तो भारत में रहते हो, अमेरिका में रहते हो, ऑस्ट्रेलिया में या दुनिया के किसी भी देश में, हम सब एक संसार के वासी हैं। इसीलिए हम सब एक ही नियम और एक ही शक्ति के साथ में काम करते हैं, और वो नियम है आकर्षण का नियम, यानी कि जिसको अंग्रेजी में, इंग्लिश में law of attraction कहते हैं। आकर्षण का नियम ही वही वो नियम है जो कि रोंडा बर्न पूरी दुनिया के साथ में शेयर करना चाहती है। आपके जीवन में जो कुछ भी हो रहा है उसे आप अपने जीवन में आकर्षित कर रहे हैं। आप हर चीज़ को अपने विचारों और अपने दिमाग में बसी हुई तस्वीरों के माध्यम से आकर्षित करते हैं। आप जो भी सोचते हैं, जो भी तस्वीरें आप अपने दिमाग में रखते हैं, उन्हें आप अपने जीवन में आकर्षित करते हैं। इतिहास के कामयाब लोगों ने कहीं ना कहीं अपने काम में आकर्षण का नियम जिक्र किया है। इतिहास के सभी धर्मों में इसका जिक्र हुआ है, अपने कहानी और ग्रंथों में भी किया है। अगर आप ऐसा सोचते हैं कि आप आकर्षण के नियम को नहीं समझते और ये काम नहीं करता तो आप बिल्कुल गलत हैं, क्योंकि शायद आप गुरुत्वाकर्षण के सिद्धांत को नहीं समझते हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि गुरुत्वाकर्षण आप पे लागू नहीं होता। गुरुत्वाकर्षण के सिद्धांत से ही आप जमीन पर टिके हुए हैं। ठीक उसी तरीके से आपके जीवन पे आकर्षण का नियम लागू होता है, चाहे आप इसे समझते हो या नहीं हो। आप अपने जीवन में जिन चीज़ों पे ध्यान लगाते हैं, आकर्षण का सिद्धांत आपका पर, आपके आपको परिणामों के रूप में आपको वापस ही देता है। वो आकर्षण के सिद्धांत का उपयोग करके आप अपने जीवन के हर परिस्थिति और परिणाम को बदल सकते हैं।
दुनिया में सबसे अधिक दौलतमंद लोगों ने दौलत कमाने के लिए आकर्षण का नियम का इस्तेमाल किया है। वो अपने मन में दौलत और प्रचुरता के बारे में सोचते हैं और कोई भी विपरीत विचार अपने मन में नहीं आने देते, नेगेटिव विचार अपने मन में नहीं आने देते हैं। उनके दिमाग में सबसे ज़्यादा विचार दौलत के होते हैं, जिसके कारण अपने जीवन में वो बहुत सारे दौलत आकर्षण करने में आकर कामयाब होते हैं। आकर्षण का नियम आपके मन के प्रबल विचारों पर काम करता है। आकर्षण का नियम कहता है कि जिस तरह के विचार आप मन में सोचेंगे, उसी तरह के विचार को आप अपने जीवन में आकर्षित करेंगे। अगर आप सकारात्मक विचार सोचेंगे तो अपने जीवन में सकारात्मक विचारों वाले लोगों और सकारात्मक परिस्थितियों को आप अपने अपने में आकर्षित करेंगे। और अगर आप अपने मन में हमेशा नकारात्मक विचार रखेंगे तो नकारात्मक विचार वाले लोगों को आप अपनी तरफ आकर्षित करेंगे। आपका वर्तमान जीवन आपके बीते हुए समय के विचारों का ही परिणाम है। आप जो बातें सबसे ज़्यादा सोचते हैं उन्हीं को आप अपने जीवन में आकर्षित करते हैं। इसीलिए आप ये जान सकते हैं कि अपने जीवन के हर क्षेत्र के बारे में आपके प्रबल विचार क्या है। अगर आपके जीवन का कोई हिस्सा खराब चल रहा है तो उसके बारे में अपने विचार को बदल करके आप उसे ठीक कर सकते हैं। आकर्षण का नियम इस बात की परवाह नहीं करता कि आप जो सोच रहे हैं वो चाहते हैं या नहीं। आकर्षण का नियम केवल आपके प्रबल विचारों पर बनी सटीकता से काम करता है। हम सबने अपने जीवन में ऐसे दिन देखे जब एक के साथ एक सब कुछ गलत होता चला जाता है। ये सब केवल एक ही विचार से शुरू होता है, चाहे आपको इसकी जानकारी हो या ना हो। एक अरा खराब विचार और अधिक खराब विचारों को आकर्षित करता है, जिससे उनकी फ्रीक्वेंसी की बढ़ जाती है और आपके जीवन में कुछ न कुछ बुरा घटित होता है। इसीलिए आपको अपने विचारों की फ्रीक्वेंसी को बदलना होगा और नकारात्मक विचारों के बजाय सकारात्मक विचारों को, पॉजिटिव विचारों को आने देना होगा। अगर आप अपनी ज़िंदगी को बदलना चाहते हैं तो आप अपने विचारों को आज से ही बदलना स्टार्ट कर दें और फिर देखिए परिणाम। इसी सोच पर हमारी बात जारी रहेगी नेक्स्ट चैप्टर पे। तो आपको नेक्स्ट चैप्टर को सुनना है तो आप प्लेलिस्ट पे चेक कर सकते हैं, जहाँ पे हम रहस्य प्रकट कैसे होता है इसको समझेंगे। Thank you for listening this audio.